कि हलो डियर फ्रेंट्स बेलकम टू और चैनल एक्जाम जोन अकैडमी आज हम लोग पढ़ेंगे एससी चल दो हजार उन्नीस के पेपर जो 2020 में उसी का एनलेसिस चल रहा है आज मेरी ये क्लास होगी जो 11 नंबर क्लास होगी कौन से होते ही 11 नंबर नहीं 12 नंबर क्लास होगी इससे पहले गेरा क्लास हो चुकी है आप लोगों ने नहीं देखी तो उनको पहले देखे उसके बाद में इस क्लास को देखे ठीक है दोस्तों चलो इस्टार्ट करता हूँ टाइम को ना वेश्ट करती हुए आज का पहला जो कुछा गया उर्जा के मापन की इकाई को जो कई की ही होती एवह उल्ट हुदि जो की होती जूल कि स्के होती कारी की भी होती और उर्जा पैबने डोल्च क्या हो जाएंगा इसका राइटां सरो ऱाइब घजायेगा ठीक है पटबर थाडे राइट इंसर हो जाएगा जबकि इंपियर किसकी होती है, इंपियर बताओ किसकी होती है, इंपियर जो होती है, वो किसकी होती है, इंपियर किसकी होती है, बताओ, इंपियर बिद्धारा की होती है, किसकी होती है, ठीक है, तो identify the unit of measurement of energy, इनरजी की क्या होती है, जूल होती है, और कारी की भी जूल होती और विद०्ध धारा कि जो होती वो आपकी वोल्ट होती और वेदृध धारा की इलेक्ट्रिक करेंट की जो होती वह आप की क्या होती is उसके बाद में अगला जो पूछा गये पंजाबी लिप भासा की लिप गुर्मखी का अविस्कार की किस गुरु ने किया था हर किसन ने तो किसे ने किया था किस ने का था तो आफ़सन नंबर फोर क्या हो जाएगा राइट हो जाएगा तो कौन थे गुरु अंगत थी आफसर नमबर फोर राइट एंसर हो जाएगा उसके बाद में अगला प्रसंद देखते हैं अगला प्रसंद क्या है अगला प्रसंद है निम्नमे से कौन सा उपकुरंट कम्प्यूटर में डेटा इस्टोरेज या डेटा दर्ज करने के लिए ही किया जाता से कम्प्यूटर में डाटा करने के लिए जा उसको दर्ज करने के लिए नहीं किया जाता तो तो किबोर्ट से भी कई इसकी कपने किफ में सлись जाताły कि defending ऑफ से इसका माज़ा नहीं से हुटाय शουर्यलियॉण ऑफका है जो कुछ दिच पर दिंटेशन का मानिटर राइच सुरू जाएगा इसके बाद में अगला प्रसन है अगला जो प्रसन पूछा गया है निम लिखित में से किस सारजनिक छेत्र के उपक्रम में महारतन का दरजा नहीं है किसका महारतन का दरजा नहीं है तो महारतन वाली वीडियो बन चुकी है हमने कहा था कि इससे पहले भी पेपर में आपने देखा उसमें भी पूछा गया था इंडिया लेंटिड कोन इंडियां लेंटिड इंगी पिर्ट इंजीनियर इंडियां लेंगेंट तो कौन इधी नहीं चैनल कोन होती है उसमें कोड इंडियांटी प्रीए गुद ये हुत इसकाृत इंजीनियर इंडिया लिम्टेड जो है यह आपकी किसमें आती यह इंजीनियर इंडिया लिम्टेड यह मिनी रत्न में आती है ठीक है तो दर्जा नहीं है किसका नहीं है इंजीनियर इंडिया लिम्टेड का नहीं है तो आप से नमबर फोर राइट एंसर हो जाएगा तो यह कौन सी नहीं होती है इंजीनियर इंडिया लिंटेड आफ सर इसका हो जाएगा उसके बाद में अगला जो पूछा गया उसको देखते हैं बहुत इस्थल वैसाली और नालंदा निमलिकित में से किस राज में इस्थे थे तो बहुत इस्थल जो वैसाली और नालंदा किस राज में च्छतिसगर में है तेलंकाना में ओरिसा में बिहार में तो देखो किस में होते हैं यह भी अब बिहार में हैं जो वैसाली और और सिटुएटेट इन विच आफ दाफ फालोविंग इस्टीट चंडीगार चंडीगार तेलंगाना ओडी साब भिहार तो कहां होती भिहार आपसा नंबर फोर राइट एंसर उसके बाद में अगला प्रसन पूछा गया है निम लिकित में से कौन लॉन टेनिस चेंपियन नह रहा है तो कौन नहीं रहा है तो इसमें मनिकावत्र रहे गारा रहे लेंडर प्येस वह भी रहें जिबकि मॉनिकावत्तर नहीं आफसा नंबर को राइट एंसर उसका उसके बाद पूछा गया है तो जेखो सेवन सिश्टर जो होती है उन्हें सात बहने कहते हैं बहन राजी कौन नहीं पूसा नहीं आपसर नमबर वन इसका राइट एंसर हो जाए। कौन कौन होती देखो उधर असम होता कौन होता असम होता अरुडाचल प्रदेश होता कौन सा होता अरुडाचल प्रदेश होता असम हो गया एपी हो गया कौन सा हो गया एपी हो गया मड़िपूर हो गया कौन सा हो गया मड़िपूर तिरपुडा मेगालाए तिरपुडा का लाइन गालेंड हो गया कौन सा हो गया कौन गया और साथकोण कोन टांट साथ्uman कौन होता है देखो। बचसे लेटेस्वा मी दोघ बहुता है मीजोरम जो होता वो भी होता पस्चम बंगाल त्ल आटा को स्व कर अइजिक्तर सेवन उसी में पढ़ता लेकिन पस्तिम बंगाल नहीं आता मिजोरम और मिजोरम यह साथ साथों को सेवन सिस्टर कहते हैं तो आपसा नंबर वन इसका राइट एंसर हो जाएगा बिच आप फॉलोविंग इस नाट अनौर्थ इस्ट इंडियन सिस्टर इस इंडियन सिस्टर इस्ट कैसे बढ़िया पोच रहा है मुगल समराज के सासकों का सही क्रम कौन सा बाबर हुमायू औरंग जप जहांगीर साह जहां बहादूर्सा अकबर बहादुर सा उसके बाद अकबर बाबर औरंग जेव हुमायू जहागीर सा जहा जहा बहादुर सा अकबर को कौंसा हो जाएगा थेखे और लड़का यहां गीर यहां घर रजक और अगार का अगार्थ को कि हसके बाद में अगला भाबर बाबर कैछिसे वाहदुसा जिसे इसके बाद में अगला अगला प्रहुत्सी में पूछा ऑप भारत को एक धर्म nirpearl को देश कहा जाता है क्योंकि नागरिकों मौली का धिकार ए अविव्यक्ति और अविव्यक्ति की सोतंतरता पूरे भारत में सोतंतर रूप से घोमने की किसी की पसंद का धर्म परचार करने की सोतंतरता मानवी य गरिमा के साथ जीए तो चिसी भी पसंद का धर्म प्रचार करने की तो अल्डाइटिश्ट इसका अफर्ष इसका 10 क्यूंक network निर्पेच की बात करता तो किसी जह संद कर सकते उसका e सकते हैं गिरहन कर सकते हैं तो आसंट नुम्ठर धर राइइड इंडिया इंडिया गाली इंद्सक्राइड लिग विजय की ओडिड़ी के जिव πα्रविंग इस ऐन्रस अंठारिली आफ वरे के सके डिडि़ा Rogers, yatbrar ह। Georgia, उसके बाद में अग्ला जो पूछा गया- तो किसका ये प्रकार होते हैं तो ये प्रकार भी यब बादल को कहते हैं उस्य भादल को कहते हैं तो किस तो ये प्रकार होते हैं आप सा नंबर ठरडराइट एंसर सीरेस एंड था रॉड्ड होते क्या होते इपनेत पूछा गया है बेधिन खलम किस राजिका पारंपरिक एक नृत तेयुखार होता तो बेधिन खलम जो होता वो आपका मेघालाई का होता कहा का होता मेघालाई का होता जब कि गुजरात का डांडिया आप लोग जानते हैं गुजरात का डांडिया जानते हैं ठीक है और तमिलनाडु का भी जानते तमिलनाडु का क्या होता बताओ तमिलनाडु का क्या होता उसके बाद में अगला प्रस्म देखत का होगा में घ्ला इका हो था आपसर नमबर फोर राइट इंसर हो जाएगा को उसके बाद में अगला जो प्रस्ब्षंभी लिखा क Id 4分 कर दो लिखा था प्रेम चंद्र नहीं लिखा एक जाम वारियस नरिंद्र मोधी की है कि हो इजदा आथर आफ सबका साथ सबका भी कास प्रेम चंद्र आपसा नमबर सिकेंड राइट एंसर हो जाएगा उसके बाद में अगला प्रसन देखते हैं अगला प्रसन कहता है वर्ष के दि सूर से प्रतवी सबसे दूर होती है नमक इस्थान पर उदासीनता च्याल जुलाई को होती तेरा सोला अगस्त को होती सोला अगस्त को की बारा माई को तो चार जुलाई को जो होती है प्रतवी सबसे दूर होती सबसे सूर से सबसे दूर होती चार जुलाई को होती और तीन तुर्ड हेंकि आपसाद नंबर फश्ट राइट एंसर हो जाएगा ओन विसडे अप्ट पयर इस अर्थ फर्देश्ट फ्र्रिस्ट फॉर्देश्ट of फ्रॉम दसन अर्थ पोजिशंग कॉल एफियन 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 जब होती एफियन जब होती वह कब होता फोर जुलाई को होती आफसन नमबर वन राइट एंसर हो जाएगा उसके बाद में अगला प्रिस्म पूछा गया है करतारपुर साहिब गलियारा भारत के गुर्दासपुर में डेरा वावा नामक तीर्थ को जोड़ता है पाकिस्तान में करतारपुर गुर्दारा जो किस नदी के किनारे इस्तित है करतारपुर जो गुर्दारा है ये किस नदी के किनारे इस्तित है ये रावी नदी के किनारे है करतारपुर साहिब कॉरिडोर कनेक्ट डेरा बाबा नानक स्रीलाइन इन स्राइन इन गुर्दासपूर इंडिया तो करतारपूर गुर्दासपूर इन पाकिस्तान विच इज लोकेटेड नियर दबाइंक आफ दरहीवर किस नदी का किनारा रवी नदी का आफसर नमबर थर्ड राइट एंसर उसके बाद में अगला प्रसंद पूछा कि रूप में किसी नियुक्त किया गया नीलम सवानी को गलाच अर्विंद सरद अर्विंद वोप्टे को आफसर नमबर सिकेंड राइट एंसर चील स्वें कौन थे रंजन गोगुई थी उसके पहले कौन थे दीपक मिस्रा थे ठीक है तो कौन है सरद अर्विंद वोप्टे हैं वो हैज बीन एपॉइंटेड अजदा फोटी सेवन फोटी सेवन चीप चेश्टिश आफ इंडिया सरद अर्विंद वोप्टे हैं आफसर नमबर सिकेंड राइट एंसर है उसके बाद में अगला जो प्रसंद पूछा गया है भारत की राश्वतर वर्श की एक कारिकाल के लिए धारन करते हैं कितने पांच वर्श के लिए आफसर नमबर सिकेंड इसका राइट एंसर हो जाएगा अगला जो पूछा गया है अगला प्रसंद पूछा गया है दस से बारा जनुवरी दो हजार वीच के बीच खेलो इंडिया यूथ गेम्स कहां इजित किये गया थे गोहावटी नागपुर नई दिली भोने सर कहां इजित किये तो यह असम की राजधानी गोहावटी में आपसर नमबर वन राइट एंसर हो जाएगा गोहावटी में हुए थे गोहावटी में हुए थे तो आपसर नमबर वन राइट एंसर हो जाएगा उसके बाद में अगला प्रस्म पूछा गया है इन में से कौन आपरेटिंग सिस्टम नहीं होता है तो SQL होता Linux होता Unix होता Mac OS होता कौन इसमें आपरेटिंग सिस्टम नहीं होता तो आपरेटिंग सिस्टम कौन नहीं होता भया SQL जो होता है SQL वो एक आपरेटिंग सिस्टम नहीं होता जबकि Linux होता यह पढ़ चुके इसके बारे में है पिछले पेपर में पूछा गया था Unix, Mac OS मैं कोस उसका रिटीं सिस्टम जैसे गूगल का होता मैं कोस होता ठीक है बैच colony इस नोड ए और आइन ओंपरेट इन सिस्टम कौन नहीं होता सकी यूल यस क्यूलय कि यूल जो होता है स्कुल वह एक अपरेटीं सिस्टम नहीं होता जब कि लाइनेश भी होता है यूनिक्स होता है मैकास भी होता है यह सभी होते आपरेटिंग सिस्टम आपसा नमबर वन राइटेंसर उसके बाद में अगला प्रस्म पूछा गया है किस राज में सहला निरत की उत्पति निरत के बाद लड़कों द्वारा किया जाता है फसल की मौसम भिहार छत्यम कर और भी साझ राजीं कर तो स्हथिस न्रत किस राजी का तो बही है यह इन विच स्टेट एक में घाला युद्ध अपूछा गया था इन विच इस्टेट डिट दा सहला डांस ओरिजनेटेट दा डांस इज दा परफॉर्म बाइब बॉइज अप्टर हर्विट सीजन्स जब फार्सर पकटती है उस समय तो यह 36 कड़ में होता आपसर नमबर सिकेंड राइट एंसर हो जाएगा जबकि जाट जाटिन यह कहां कहा होता यह बिहार कहा हो उसके बाद में अगला जो पूछा गया है उपर वाई मंडल की किस परत में एक जो इस्पियर नहीं होता टोपो इस्पियर समताप मंडल मेजो इस्पियर थर्मो इस्पियर तो किसमें जो होता है यह उपर वाई मंडल में एक्जोअneh 모양 या ये जो होता डा अग्रतों लाइन जोहतीगा किस दोए एक्जा सपियय लाइन जया हुआ तो किसमें उती थर्मोश पीर आपसा नंबर फोर क्या हो जाएगा राइट एंसर हो जाएगा उसके बाद में अगला जो पूछा गया है हरपा सब्विता की खोज किस वर्स हुई 1926 में 1932 1921 1905 तो हरपा सब्विता की खोज 1921 में दयाराम सहनी ने की थी जब कि दयाराम सहनी ने की थी 1921 में तो आफसा नंबर इसका थर्ड क्या हो जाएगा राइट एंसर हो जाएगा जबकि राखलदास बनर जी ने 1922 में किसकी मोहन जोदरों की खोज की थी किसकी की थी मोहन जोद्रो की 1922 में राखल दास वनर चीने की थी ठीक है तो आफसर नमबर इसका थार्ड क्या हो जाएगा राइट अंसर हो जाएगा उसके बाद में अगला इन विच एएर वाजदा हरपन सिल्वाजेशन फर्ष्ट डिस्कावर्ड कब हुआ 1921 किसके दौरा राखल दैराम सहनी के दौरा आफसर नमबर थार्ड राइट अंसर है उसके बाद में अगला प्रस्ट पूछा गया है आप निम्न में से किस पेंड को लिटोरल वनों में पाएंगे लिटोरल वनों में किसे पाएंगे किस वरच्छ को पाएंगे तो बताइए किसे पाएंगे किसे पाएंगे आप नोज को सुंदरी को सरू को चिनार को तो किस को पाएंगे सुंदरी को पाएंगे लिटोरल वन हां साइप्रस चिनार तो कौन से होती है तो सुन्दरी होती आफसा नमबर सिकेंड राइट अंसर हो जाएगा उसके बाद में अगला सुन्दरी व्रच की अधिकता कहां होती मैंगरोवनों में होती सबसे ज़्यादा यह सुन्दरवन में पाए जाती है इसलिए बंगाल का ज रसाइनों से जोड़ा गया है जो chlorofluorocarbons होती है लहर का प्रसार जोर का प्रवा ऑजोन की कमी बिदुद्थ-चुम्बकी हस्तचहिव तो किस से जोड़ा गया है तो इसे जो लागा ऑजोन уп casting होती उससे जोड़ा सबसे ब्शुवारोमेनटर उसे एफसर नंबर थार्ड क्या हो जाएगा इसका राइट एंसर हो जाएगा उसके बाद में अगला प्रस्ट देखते हैं अगला प्रस्ट पूछा गया MS Office में Software में पंक्तिया पाट के केंद्री संकेरंड के लिए स्वाट कट कुन जी का बताईए तो किस पंक्तिया पाट के लिए किस का किया जाता है तो किया जाता है Control E का अफसर नंबर वन राइट एंसर हो जाएगा आफसर नंबर वन जो हो जाएगा राइट एंसर हो जाएगा और इसी के साथ में ये मेरी क्लास समाप्त होती है आप लोगों को मिलेगे नेक्स्ट क्लास में अगले पेपर के साथ ठीक है जैहिंद दोस्तों आजय करता हूँ आप लोगों को यह बहुत पसंद आएगी अगर पसंद आते तो लाइक कर देना शेयर कर देना आप लोगों की उम्मीदों पे escap में कर रहा हूँ ठीक है दोस्तों बहुत मेंधकरनी परती है के question type करने में ठीक है मिलता हूँ दोस्तों जय हिन दोस्तों